Hello and welcome guys, मेरा नाम तस्खीर है और इस वीडियो के अंदर में देखने वाला हूँ, कल हमने इमरान रियास खान की स्पीच देखी थी, Freedom of Expiration के जो सेमिनार था उसके अंदर की, अब देखने वाले हैं इस वीडियो के अंदर, Senior Journalist अयाज आमिर की दबंग स्पीच एट सेमिनार, द अलाना साँ का ये रोल होगा, शरीफों का ये रोल होगा, जर्दारी साब ये कमानाद दिखाएंगे, वो सब कुछ स्क्रिप्ट में था, अच्छा स्क्रिप्ट इसका रिक्षिए भी थीुगा, Mood of the masses, Mood of the populous, क्या बन चुका है, उनकी किताबों में, इसका कोई इंदरा अच्छ नहीं था, और यहीं नीचीज है, वोट्टो साब छोटे लीडर नहीं थे, परस्नालिटी भी, शक्सियत भी, करिश्माती थी, पार्टी भी थी, हकूमत में रहे थे, और उस वक्त, जो अकाबरें थे, आउस्ट्र वपार के बाद, वोट्टो साब को जेल में डाल 302 का मुकदमा किया, अन्जाम हमें पता है, और पीपल्स पार्टी सप्रेस हो गई, और यह जो कहते हैं कि रियालिटी चेंज नहीं होती, पंजाब पीपल्स पार्टी का स्ट्रॉंग ओल्ड था, जब पुलिटिकल एंजिनेरिंग जियार रिजीम की की गई, तो पंजाब का रंग जो है, पुलिटिकल कलर चेंज हो गया, और उसी में फिर यह शरीफ जो है, इनको लाया गया, लेकिन आज हालाद बदर चुके हैं, एक यह जनरल जिया का पाकिस्तान नहीं है, एक यह वो मीडिया नहीं है, रिस्ट्रिक्शन के बावजूद, एक जो नई चीज आ इसे बात पॉशिबल थी, 1970s और 80s में, अगर कर सकें तो आज कर दें, लेकर मुम्किन नहीं हो रहे हैं, और दूसरी बात यह है, कि जो लोग जाग पड़े हैं, जिन सेक्शिंस अफ पॉपुलेशन को आपने जगा दिया हैं, लेकर ने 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 पाकिस्तानी पॉलिटिक्स लेकर आज़ने, इसलामबाद, कराची, इनका सियासत से क्या दर्लग है, यह पैरेकेड्स पे का बात हैं, आपके जलसों का जोरी, साड़े ग्यारा बारा के बाद शुरू होता है, रात गए कहां खांदान, जलसों में जा रहे होते, लेकर आपको यही महीं देगा था, ले इस वज़ा से हो रही है, कि this was the factor, जो के factor in नहीं हुआ था, जो इनकी समझ से बाहर था, और अब जो है, यह चीज़ें हो रही हैं, यह करते हैं, वो जो है, वो जो फंडिंग का केस है, फ्लाने का केस है, वो है, लेकिन एक बात, देखें आप, फ्र भी हम्मत नहीं पड़ रहे, जो करना चाते हैं, अगर आप खाइशात का दिल चाक करके देखें नहाय है, क्या खाइशात होगी, खाइशात वो सिरफ बन नहीं पा रहें, चात नहीं पा रहें, और और भी बहुत सारी चीज़ें है, कहियों का जिकर यहां पे हो सकता ह कियों का जिकर नहीं हो सकता खाज आस्व ने कहा अब मैं इस लिए कह रहे हूझ है कि आर्मी चीफ का जो है ने आर्मी चीफ का प्रोसेस अभी तक मेग्री नहीं होना और आंसे तक को हाझा कि आप उसका तो हमने सुच्छा तक नहीं हम में ने लंडन कौन जा रहा है हम आज रहा है यहां पर लंडन की बात मीडिया पर आप कंट्रोल करेंगे यार यह साइलेंट होई वीडियो क्या था वो जो इसमें लिखके बताओ फिर अफवाहें जनम लेंगे और अफवाहों की ताकत सची खबर से भी ज्यादा प्रूजाएंगे तो पूरा मुल्क जो है अफवाहों के लपेट में है कि लंडन जाने क्यों गए थे क्या करने गए थे इरफान सिदीकी हमारे दोस्त जो सेनेटर है नून लीग के सरसाइद स्कूल में यहां बढ़ाती भी रहे हैं बहुतों के उस्ताद रहे हैं अभी वहां गए हुए थे उनसे क्या गुफ्तगू हुई क्या वहां पे करते रहे और एक और बात जो मैं वो कह रहा था कि आपने इन इन सेक्शन्स को गैलवनाइज किया है वहां पे नवाज श्रीफ साब को मिलने वहां पे एविन फील्ड अपार्टमेंट्स में तो हो नी सकता था कि डर आपके लोगों का था फिर वो तीन गाड़ियों पीछे से ले जाया गया और वो जो अर्शद मलक जजज साब हैं उनके केस में एक नासर जंजुआ पड़े मीटिंग हो सकी मतलब आपने ये हालत वहां की और वहां की बना दी है और मसीबत यह है कि अभी तक इनको कोई नुस्खा मिल नहीं रही कोई दवाई मिल नहीं रही देखिए मैं सदमे से कह रहा हूँ के बुटो का नुस्खा उन्होंने ढून लिया था और उन पे ये ये हुआ था ऐसे ऐसे हुआ था लेकिन ये जमाना अच्छी बात कि हम इस नए पाकिस्तान में मुखतलिफ पाकिस्तान में हम जी रहे हैं और हम ये देखने और हमारे सामने ये पहला experience है इस पाकिस्तान का सानिया हुआ तो यहां पे कोई resistance नहीं थी पंगालियों के हक में कोई एक आवाज नहीं उखती थी एक दो maverick politicians थे like मले गुलाम जिलानी बगएरा अब्दुल्वली खान बगएरा ने कहा वेस्त पाकिस्तान खरगोच से ज्यादा की नीन सोई हुई थी और वहां पे जो कछ हुआ वो बहुत और भी वाकियात हुआ है MRD बगएरा की movement 1983 में कोशिश की सिंद के चंद इजला तक मस्दूद रहे हैं ये जो है आपकी जिस किसम की आपका और अब इसमें मेड 25 के बाद इसमें एक निया निकार आ गया है एक नई सटल्टी आ गई है ये जो आप आगस्ट 14 का जो जलसा था लहूर के और कंट्रास देखिए वहां उसकी रॉनक उसकी एक्जूबरंस और दूसरी तरफ था क्या है उनका शमाज शरीक ठके हुए तरीके से अड्रेस कर रहे हैं कैबिनेट मिनिस्टर बोल रहे हैं वो इस इंट्रस्टेट इन नाशनल असेम्बली नावड़ेश वो इस इंट्रस्टेट इन मिनिस्टर यह आपकी तारीफ और उनकी तनकीद मकस्द नहीं है सिर्फ यह बताना है कि जो माजी गुजर चुका है यह जो हम देख रहे हैं हकूमत में जिनको लाके बिठाया गये यह नुमाइंदे वो बाते चली गई जो अब नहीं चाहिए आज का लहजा आज की जबान आप लोगों के पास यह इस वक्त हिस्टॉरिक मॉर्मंट पाकिस्तान में देखें रेवलुशन जब होते हैं कोई चेंज होता है उसमें अन्थूजियर्जम वो होता है बाद में डिसन्चांटमंट भी होती है इसलूजिन्मंट होती है लोग उनके साथ उन मॉव्मंट्स के साथ नत्थी होते हैं बाद में कहते हैं क्या हमने तो यह सोचा था यह वो बात की बात है ये इशक के साथ भी ऐसा ही होता है, जब इशक मेंदान में आपका कदम रखते हैं तो पता निए किस सोच के साथ करते हैं, और आखर में पताने क्या हुता है, ये और चीज़ है, वह आने वालना वट बताएगा के आप उन तकाँजू पर उतरते हैं ये नहीं, पर ये जो व isolation को capture कर लिया यह कुछ मौका है कुछ आपकी हिम्मत है आपकी पार्टी की वो है चीज पर आपने यह कर लिया है ऐसे कभी पहले नहीं नेवर 75 यह और अन्डिस अस बें गिवन टु यू ना हमाना सिर्फ यह नहीं है कि हम एक तरफ की वो बात करें आइम एक्स आमी मैं मैं फॉर्ड मैं नहीं चाहता कि फॉर्ड जो है नाश्रल मेंस्ट्रीम से यह हो आई डोंट वांट के सोशल मीडिया पे फॉर्ड जो है टार्गेट हो और जिस किसम के वो हमारे उस आपके सेमिनार के बाद वो हुआ वहां पे मेरे पास वो साहब आये थ यार बीच में आवाज क्यों गवह हो रहे है उसके वो नमाइंद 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 लहूर के थे जिसे जैए जैए नहीं है जो दुख है अट टे लेवल आफ तर गुफतगू पुजे अपने पे नहीं है अपने कमीर्स का गाम होगा लेकिन उसे ज्यादा नहीं है जो दुख है, at the level of the conversation, यहाथ हौला रखें, यह करें, वो करें, जिमनन जिकर, इमरान खान, ने, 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 उसकी छोड़ दें, वो खतम हो गया है, and I put the question, I put the question, यहार देखें, आप बना रहे हैं, अब इमरान कान खतम है, तो किसको आप बना रहे हैं, and I asked Shabaz Shreef को, and he said yes, he said yes, I said yes, really, फिर मैंने recount किया Shabaz Shreef की provincial government पे, मैंने उसने क्या किया क्या तब से, एक, दो, तीन में, यहां पे नहीं कहने पर सारा मैंनों उससे पता रहे हैं, but मुझे जो दुख हो रहा है, at the level of thinking, कि जो मैयार है, जिससे वो चीज़ें हो रहे हैं, जिससे वो देखी जा रहे हैं, दुख उस चीज़ का, हमने, we have my generation, हमारी first post partition generation, we have played our innings, for good or bad, and most, जबर्दस चीज़ें इन्हों निकाल का सामने रखी हैं, कि वो generation की बात करी हैं, कि आजकल क्या चलता है, वो जो पुरानी politics थी, 10-20-30 साल पहले की, वो आज नहीं चलती, आज दौर अलग है, लोगों को जो चाहिए, वो सुनना चाहिए, जो सुनना चाते हैं, जितना भी दवालो उनको, social media है आजकल, आवाज पहुचाने के लिए, निकालने के लिए ये बात मैंने भी बोली थी, और इस चीज़ से इंकार नहीं कर सकते, और इस चीज़ से आप भाग नहीं सकते, और इन्हों ने बोला जैसा कि पुरानी time की government थी, उस time पे तुम सही थे, लेकिन अब नहीं हो, अब वो चीज़ नहीं चाहिए, अब वो चीज़ पबलिक को भी नहीं चाहिए, किसी को नहीं चाहिए, वो चीज़ चली नहीं रही अब, तो उस चीज़ को लाकर क्या फायदा, and correctly इन्हों ने सब कुछ कहा, सही बाते इन्हों ने सामने रखी, बहुत कुछ कहना नहीं चाते थे नहीं बोल रहे थे बीज बीज में इस वीडियो में साउंट कुछ जा रहा था बीज बीज में मुझे नहीं पता वो शायर साइलेंट किया हुआ है कुछ वर्ड्स अगर आप बता सकते हैं तो बता दे न वाकी बढ़िया स्पीच थी तगरी स्पीच थी जर्नेलिस्ट हैं ये आर्मी में रह चुके हैं और काफी कुछ मैं ले पहली बार देखा है इनको पहली बार सुना है स्पीच इनकी जबर्दस तरीके से तो इन्हों ने स्पीच दी है लेकिन फैक्ट के साथ बात की है काफी मिच्चूर और काफी नौलिज रखने वाले बन दे हैं इतनी बुजर्व हो गए हैं इसके बात इनके पास नौलिज का बंडार तो हो गई होगा चीज़े पहले नहीं पहुंचती थे लोगों तो आप पबलिक निकल रही है मतलब अपना आराम को कर ये बात मैं हमेशा बोलता था और इन्होंने भी वही बात बोलिये कि लोग निकल रहे है मतलब किसी को क्या पढ़िये निकलने की क्यों जा रहे हैं किसी वज़ा से तो जा रहे हैं निकल कर उनको भी इस deed की awareness हो रही है कि क्या है सही किसका साथ देकर हमें उसको seat पर बिठाना चाहिए तो इसलिए public निकल रही है और थोड़ी मशक्कते थोड़ी परशानियां उठा रही है और निकल रही है जो अभी लाहॉर में जलसा हुआ था उसमें जो viewership की बात की दिनोंने की थक्के हुए लग रहे थे और कुछ बोल नहीं पा रहे थे मतलब दूसरी पारड़ी को बोल रहे थे तो वह मैंने भी देखा था मुझे इंस्टा पर आप में से किसी ने बताया था कि दिखाया भी था बलकि कि व्यूवर्शिप जो थी लाइफ की वो 99% थी शायद इनकी इनकी जलसे की इमरान खान के बागी एक आदी परसेंट थी उदर तो कोई देख ही नहीं रहा था मतलब किसी ने देखा ही नहीं तो फिलाल इस वीडियो का हम यहीं पर एंड करते हैं मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में जब तक के लिए बाइ-बाइ-डेकर साइनिंग आफ